ठीक तो ये बहुत जल्दी होना शुरू हो जाता है। देखिए, पहले आ, आपको प्रॉब्लम समझना होता है। अगर आप प्रॉब्लम समझेंगे तो पता चलेगा कि आप ठीक क्या करना है। अभी तो आप T three T four T S H को फिक्स करने की कोशिश कर रहे हो। पचास साल में कोई ठीक हुआ है इससे? तो और पचास साल आपको देखना है क्या? क्योंकि आप गलत जगह काम कर रहे हो। thyroid का मतलब क्या होता है? अपने एक्सपीरियंस में देखिए, आपका स्टैमिना कम हो गया, किसी भी काम को देर तक करने की क्षमता आप में नहीं है, आप में एक बैलेंस बनाने की क्षमता नहीं है, स्टैमिना नहीं है आपके अंदर, सीधी सीधी बात। दूसरी बात, स्टैमिना नहीं है, स्टैमिना काम क्या करता है? काम क्या करता है? आपके शरीर में जितना प्रोटीन बनता है ना, वो स्टैमिना की वजह से बनता है, नहीं तो नहीं बन पाएगा। आप सोचते हैं आप जो प्रोटीन खाते हैं आपके शरीर को मिल जाता है, बिल्कुल भी नहीं मिलता। शरीर उस प्रोटीन को तोड़ेगा, अपने हिसाब से बनाएगा, वो बना नहीं पाएगा तो क्या होगा? प्रोटीन बनाना बेकार हो गया तो क्या होगा? आपके शरीर के सारे हार्मोन लेवल बिगड़ेंगे। हो रहा है कि नहीं हो रहा? हार्मोन्स बिगड़ रहे हैं ना आपके शरीर के, thyroid से बिगड़ते हैं ना। तो केवल T three T four T S H ही हार्मोन नहीं है, इंसुलिन भी हार्मोन है, अमाइलिन भी हार्मोन है, leptin, ghrelin, oestrogen, progesterone, testosterone सब प्रोटीन है। तो स्टैमिना कम हो गया, ये सारे प्रोटीन बनाने की क्षमता खराब होगी, हार्मोन खराब हो गए। अब आपको डायबिटीज भी होगा, हार्ट का डिजीज, ब्लड प्रेशर भी होगा, इनफर्टिलिटी का भी इश्यू आएगा, हार्मोन रिलेटेड मेंटल इश्यू या इमोशनल इश्यू भी आएगा, पेन भी आएँगे, पेन ब्लॉकेजेस होते हैं आपके शरीर के, माइग्रेन या पेन अगर आता है तो ब्लॉकेजेस है, वो कहीं ना कहीं रुकावट है आपके शरीर में, कोई चीज़ फैल नहीं रही। तो फैलाने में कौन काम करता है? प्रोटीन ही काम करता है फैलाने के। वंस अगेन हार्मोन, एंजाइम यही काम करता है। तो सीधी सीधी भाषा में अगर कहें तो आपका स्टैमिना कम हो गया। अब स्टैमिना कैसे बढ़ाएँगे? खूब सारा काम करके? नहीं नहीं, खूब सारा काम करके नहीं बढ़ा पाएँगे, क्योंकि आपके ऑर्गन वीक है, आप काम ही नहीं कर पाएँगे खूब सारा। <laughs> So just remember your grandmother, grandfather, दादी नानी याद है? उनको thyroid था क्या? और वो एक ही काम को बहुत देर तक कर सकते थे ना, जोर लगा सकते थे किसी भी चीज़ में ज़्यादा आपसे, तो बॉडी का एफर्ट मेकिंग एबिलिटी ज़्यादा था ना, और लंबे समय तक लगा सकते थे।
सो, यहाँ से भी देखो तो पता चलेगा आपका स्टैमिना कम हो गया। मगर कोई भी काम करते हो कैसे करते हैं, लेट्स अंडरस्टैंड कि आप वेट उठाने की बजाय क्या करें कि आपका स्टैमिना बिना वेट उठाए बिल्डअप हो जाए, बिना आपको ज्यादा, बिना एक्सरसाइज के आपका स्टैमिना बिल्डअप हो जाए। कैसे करेंगे? तो पहले ये देखेंगे कि आप कोई भी काम करते हैं तो कैसे करते हैं। तो आप जोर लगाते हैं, किसी को धक्का दे रहे हैं, कोई वेट उठा रहे हैं, किसी को खींच रहे हैं, तो कैसे करते हैं ये काम, ये एफर्ट कैसे लगाते हैं? सांस रोक के लगाते हैं ना, सांस रोक के लगाते हैं ना, तो ये एफर्ट लगाने की क्षमता ही तो कम हो गई है ना। तो इसके लिए आपको अगर एक नियम से ब्रेथ होल्ड करें, फॉर्मूले से ब्रेथ होल्ड करें, तो आपका स्टैमिना बिल्डअप होना चालू हो जाएगा। स्टैमिना बिल्डअप होना चालू हुआ तो क्या मतलब हो गया? thyroid आपका ठीक होना शुरू हो गया। कैसे पता चलेगा? आपके सिम्टम खत्म होने शुरू हो जाएंगे। नंबर का फ्लक्चुएशन जो है वो आपका बॉडी डिपेंडिंग अपॉन सिचुएशन करता रहता है, ऊपर नीचे वो करता रहता है। तो अगर आपके सिम्टम खत्म हो गए, आपकी प्रॉब्लम खत्म हो गई, तो प्रॉब्लम खत्म करनी कि नहीं करनी, कि नंबर ही देखते जा रहे हो? थायरॉक्सिन, अल्ट्रॉक्सिन और पता नहीं क्या क्या खा के आपके नंबर को कोशिश कर रहे हो कि फिक्स कर दे, मगर प्रॉब्लम तो गई नहीं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं गई आपकी। तो तो मेन इशू क्या, आपकी प्रॉब्लम चली जाए, पहली बात है ना, आपकी प्रॉब्लम चली जाए, आपकी बॉडी एम्पावर फील करे। ये जो फैट बढ़ा रही है ना, डर अंदर बैठा हुआ रिस्क है, तभी फैट फैट कमजोर शरीर बढ़ाता है। दोबारा से बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिए, फैट कब बढ़ता है? जब आपका शरीर कमजोर हो जाता है। किसी भी मजदूर को देखा है मोटा, हैवी काम करने वाले को, मजदूर को मोटा देखा है? तो आपका शरीर फैट कब बढ़ाएगा? जब कमजोर हो जाएगा, जब शरीर अंदर से स्ट्रेंथ आ जाएगी। स्ट्रेंथ का मतलब ही सांस रोकने की क्षमता होती है, ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी ही स्ट्रेंथ है। आपका फैट कम होना चालू चालू हो जाएगा, स्किन टेक्सचर अच्छा होना शुरू हो जाएगा, पेट जैसे जैसे ठीक होगा हेयर फॉल बंद हो जाएगा, बॉडी में पेन्स हैं वो चले जाएंगे, माइग्रेन के एपिसोड्स कम हो जाएंगे, काम करने में मन लगेगा, इच्छा होगी, मन में खुशी होगी, आपका माइंडसेट थोड़ा प्रसन्न होगा, मेंटालिटी जो कि डिप्रेसिव है वो खुशहाल हो गई, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो आपका thyroid वाला प्रॉब्लम गया कि नहीं? thyroid गया कि नहीं?